Good evening to all my dear students. Hope you are doing well at your places. तो जैसे कि हम लोगों ने आपसे कहा था कि हम TDS पर इंग्लिश की क्लासेस जो है वो लेकर आएँगे, जहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे SCERT का जो लेटेस्ट सिलेबस है, एग्ज़ाम पैटर्न जो है इंग्लिश के लिए, वो हम लोग इस सेशन में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बेटा मैं बात करती हूँ सिलेबस की। तो सिलेबस में आप लोगों को प्रोज है, तो प्रोज जो है बेटा सेवन है बुक में, तो सेवन की सेवन प्रोज जो है वो आपको आएँगी। देन पोम्स जो हैं वो आपके पास टेन है, तो टेन की टेन पोम्स आपको आएँगी। एंड देन आपको शॉर्ट स्टोरीज फोर हैं, तो बेटा फोर की फोर शॉर्ट स्टोरीज आपको आएँगी। एंड लास्ट में एक प्ले है स्ट्रेंज ट्रायल, तो ये प्ले जो है ये आप लोगों को आएगा। इट मीन्स कि आप लोगों को होल बुक को प्रिपेयर करना है एग्ज़ाम के लिए। कोई भी सिलेबस में डिडक्शन नहीं है, कोई भी कम सिलेबस आपका नहीं हुआ है। आप लोगों को ये होल जो बुक है उसको प्रिपेयर करना है। अब बात करते हैं कि कितने मार्क्स का रहेगा। तो आपका इंग्लिश का पेपर जो है वो 50 मार्क्स का रहेगा। और क्या टाइमिंग रहेगी इस पेपर को कंप्लीट करने के लिए, तो बेटा टू एंड हाफ आवर जो है वो आपको दिया जाएगा इस पेपर को कंप्लीट करने के लिए। तो चलिए बात करते हैं कि पेपर का पैटर्न क्या रहेगा। तो पेपर को बेटा फोर सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, जिसमें section number A, section A जो है वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, जो जिसकी वेटेज जो है वो 15 मार्क्स रहेगी। देन इसमें क्वेश्चन नंबर वन जो है वो आपका एक्सट्रैक्ट है। इट मीन्स कि आप लोगों को पोम में से कुछ लाइंस दे दी जाएँगी और आप लोगों को उसको पढ़ना है। एंड देन पांच क्वेश्चंस आएंगे और पांच क्वेश्चंस का आपको आंसर देना है। देन क्वेश्चन नंबर टू है आपका पैसेज वाला पार्ट। देन आपको एक अनसीन पैसेज आएगा, आपको उसको रीड करना है एंड आपको फाइव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आपको उसका आंसर करना है। देन क्वेश्चन नंबर थर्ड है look at the picture carefully and answer the questions. आपको एक पिक्चर जो है पेपर में दे दी जाएगी, आपको उसको बहुत ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से ऑब्जर्व करना है कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आपको दी गई हैं। एंड देन वहाँ पर आपको पांच क्वेश्चंस दिए गए होंगे और उन पांच क्वेश्चंस का आपको आंसर जो है वो करना है। देन है बच्चे आपका section number B. Section B जो है वो आप लोगों का ग्रामर पार्ट है, जिसकी वेटेज एट मार्क्स रहेगी।
इसमें क्वेश्चन नंबर फोर जो है वहाँ पर आपको complete the passage by applying appropriate words from the given box. आपको एक बॉक्स दे दिया जाएगा, उसमें कुछ क्लूज गिवन होंगे एंड आपको उस पैसेज को फिलअप करना है उन्हीं क्लूज से। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है आपका नरेशन, जिसकी वेटेज 2.5 मार्क्स रहेगी। एंड लास्ट है question number six section B का, वो है आप लोगों का एडिटिंग। तो बेटा आपको एडिटिंग करना है जिसमें आपको वर्ब को करेक्ट करना है, स्पेलिंग को करेक्ट करना है, पंचुएशन को करेक्ट करना है, इफ प्रीपोजिशन का मिस्टेक है तो प्रीपोजिशन को भी आपको करेक्ट करना है। अब आते हैं बेटा सेक्शन नंबर सी, जो है आप लोगों का राइटिंग स्किल। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है आपका डायलॉग राइटिंग। आप लोगों को ऑप्शन दिया जाएगा, चॉइस दी जाएगी कि आप लोगों को डायलॉग राइटिंग करना है या तो आप लोगों को कुछ पिक्चर्स दे दी जाएंगी और उसी पिक्चर के बेस पे आप लोगों को एक स्टोरी जो है वो डेवलप करनी है। तो इसकी वेटेज रहेगी आपकी three marks. Then next question है मैसेज और ईमेल। मैसेज या तो ईमेल में से आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जिसकी वेटेज है आपकी two marks. Then question number nine है लेटर राइटिंग। तो आप लोगों को फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर में चॉइस दी जाएगी और इसकी वेटेज है आपकी three marks. Then question number ten है आपके पास रिपोर्ट राइटिंग। तो रिपोर्ट राइटिंग जो है वो आपको अटेम्प्ट करनी है और इसकी वेटेज है बेटा फोर मार्क्स। देन आ जाते हैं बेटा लिटरेचर पार्ट पे, section number D literature part है आपका जिसकी वेटेज है फिफ्टीन मार्क्स। इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो प्रोज सेक्शन से आएगा और उन प्रोज सेक्शन में से आपको पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपने अपनी चॉइस में से कोई थ्री क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करने हैं। देन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है पोइट्री में से। तो पोइट्री में से आपको टेन पोम्स हैं आपकी, तो उसमें से कोई फोर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एंड अपनी चॉइस से आपको अगेन सिर्फ और सिर्फ टू क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका शॉर्ट स्टोरी एंड प्ले। इनमें से आपको थ्री क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और तीनों क्वेश्चंस में से कोई आपको एक क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करना है। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए फ्रूटफुल रहा होगा। अगर आप चाहते हैं कि हम लोग फॉर्मेट डिस्कस करें या इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लिटरेचर के क्या रहेंगे वो डिस्कस करें अगली वीडियो में, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कमेंट होंगे तो हम नेक्स्ट वीडियो जो है वो फॉर्मेट्स की और लिटरेचर के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की आपके स-, आपके पास लेकर आएंगे और डिस्कस करेंगे कि क्या इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे लिटरेचर पार्ट के लिए। तो थैंक यू, खुश रहिए और अपनी प्रिपरेशन जो है वो प्रॉपरली करते रहिए।